Hello Doctors, ये मेरे यानी डॉक्टर SAMEEN MANSURI के metaphorical meaning of mind rubrics का चौदहवां वीडियो है। इस वीडियो का rubric Indifference Apathy Lies With Eyes Closed doctor Kent की रेपर्टरी में दिया गया है और इसमें तीन दवाइयाँ हैं, जिसमें से एक SEPIA OFFICINALIS है। नई रेपर्टरीज ने इस रूब्रिक में और भी दवाइयाँ ऐड की हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं सीपिया को इस रूब्रिक के द्वारा एक्सप्लेन करूंगा। Indifference, इस शब्द का मतलब है किसी बात पर ध्यान न देना। पेशेंट दो कारणों से इंडिफरेंट हो जाता है। पहला, जब पेशेंट को कोई बात बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं लगती तब वो उस पर ध्यान नहीं देता, इसलिए उस बात का जो भी नतीजा या आउटकम निकले उससे पेशेंट को कोई फर्क नहीं पड़ता है। दूसरा, जब पेशेंट को ये लगने लगे कि एक बात के मुकाबले में दूसरी बात ज़्यादा ज़रूरी है तो वो पहली बात की तरफ इंडिफरेंट हो जाता है। यहाँ पेशेंट के मुताबिक दोनों बातों में से जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है उस पर उसे पहले ध्यान देना चाहिए और जो बात कम ज़रूरी है उसे वो बाद में या वक्त आने पर मैनेज करेगा। APATHY, APATHY का मतलब है किसी बात में कोई इंटरेस्ट या एंथुजियाज्म ना होना और इसलिए पेशेंट को उस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लाई या लाइस, इस रूब्रिक में इस शब्द का मतलब है लेट जाना। जब एक इंसान दिन भर काम करता है तब वो थक जाने पर पलंग पर कुछ समय के लिए लेट जाता है, यानी अब इस व्यक्ति में और काम करने की एनर्जी नहीं है या फिर शक्ति होने के बावजूद पेशेंट अब और काम नहीं करना चाहता। आईज, आईज या आंखें वो ऑर्गन है जिससे हम अपने आसपास हो रही घटनाओं, चीज़ों और व्यक्तियों को देखते और पहचानते हैं। क्लोज्ड, इस शब्द का मतलब है बंद कर लेना। तो आईज क्लोज्ड का मतलब है अपनी आंखें बंद कर लेना, मतलब अपने आसपास होने वाली बातों की तरफ बिल्कुल भी ध्यान न देना। व्यक्ति दो सिचुएशंस में अपनी आंखें बंद कर लेता है। पहला, जब पेशेंट आराम करना चाहता है और अपनी आंखें बंद कर लेता है ताकि उसे नींद आ जाए। दूसरा, जब पेशेंट को अपने आसपास हो रही बातें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और वो उन्हें नहीं देखना चाहता, तब पेशेंट अपनी आंखें बंद कर लेता है। देखने वालों को यही लगेगा कि पेशेंट सो गया है, जबकि पेशेंट जागा हुआ है और उसे सब सुनाई दे रहा है। यहाँ पेशेंट किसी चीज़ को देख पाने के बावजूद उसकी तरफ ध्यान नहीं देता है और उस बात को इग्नोर करता है।
तो इस rubric indifference apathy lies with eyes closed का मतलब है कि जब सीपिया पेशेंट अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ में या डिजीज़ के कारण एग्जॉस्टेड फील करती है, तब वो सब कामकाज छोड़कर लेट जाती है और अपनी प्रॉब्लम्स की तरफ ध्यान देना बंद कर देती है। पेशेंट को यही लगता है कि अब प्रॉब्लम्स का जो होना होगा वो होगा और इसलिए अब उसे किसी और ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात पर फोकस करना चाहिए। एग्जाम्पल वन, बीस साल की लड़की पीसीओडी की तकलीफ के इलाज के लिए आई और उसने सबसे पहले पूछा, डॉक्टर साहब आपकी इस दवा से संडास कड़क तो नहीं होगा ना? जब उसे कहा गया कि होम्योपैथिक दवा से ऐसा कोई नुकसान नहीं होगा, तब उसने अपनी तकलीफ बताई कि उसके पीरियड्स टाइम पर नहीं आते हैं और उसके चेहरे पर हेयर ग्रोथ की प्रॉब्लम भी शुरू हो गई है। पेशेंट बोली, डॉक्टर ऐसी दवा दो कि पीरियड्स बराबर एक फिक्स्ड टाइम पर आएं। अगर Menses इस महीने की दस तारीख को आएं तो फिर हर महीने बराबर दस तारीख को ही आने चाहिए। इरेगुलर पीरियड्स आने पर उसे गुस्सा आता है। फिर पेशेंट बोली कि उसकी फैमिली में हमेशा से उसके डैड का स्ट्रॉन्ग कंट्रोल रहा है और ये बात उसे बचपन से ही अच्छी नहीं लगती थी। इसी वजह से वो कहीं आसानी से आ जा नहीं सकती, क्योंकि उसे अपने घर के रूल्स के मुताबिक चलना पड़ता है। पेशेंट की हमेशा से यही इच्छा रही है कि उसे पूरी आज़ादी मिले, मतलब वो बिना किसी रोक टोक के जब चाहे जहां चाहे जा सके। जब से उसके चेहरे पर हेयर ग्रोथ की प्रॉब्लम शुरू हुई है, तब से घरवाले उस पर हंसते हैं और उसका मजाक उड़ाते हैं। कहते हैं, देखो हमारी मूंछ वाली नौकरानी कॉलेज से आ गई। ये सुनकर पेशेंट को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, लेकिन अब पेशेंट इन बातों पर ध्यान नहीं देती है। कॉलेज से आते ही वो अपने कमरे में चली जाती है, लेकिन घर के किसी काम को हाथ तक नहीं लगाती। जब परिवार वाले उसे किसी काम के लिए बुलाते भी हैं तो वो बस अपने बिस्तर पर आंखें बंद किए पड़ी रहती है। उसने ये भी कहा कि उसे पता है कि घर वाले उसे बुला रहे हैं, लेकिन वो ऐसा बिहेव करती है जैसे उसने कुछ सुना ही नहीं। घर में कुछ भी हो रहा हो, पेशेंट उस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती। इसी तरह जब पेशेंट को लगता है कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है, तब वो सब कामकाज छोड़ देती है, क्योंकि उस वक्त उसे सिर्फ इसी बात का ख्याल रहता है कि उसे आराम करना चाहिए। जो भी काम है वो उसे बाद में कर लेगी। तो इस केस में सबसे पहले पेशेंट को ये डर सता रहा था कि दवा से कहीं उसे संडास में प्रॉब्लम शुरू ना हो जाए, मतलब लोकलाइज्ड डैमेज से डरती है। तो ये रूब्रिक है fear of being injured.
पेशेंट का अपना खुद का माइंडसेट है कि Menses बिल्कुल फिक्स्ड टाइम पर आने चाहिए। तो ये rubric है FASTIDIOUS। इरेगुलर पीरियड्स के कारण जब भी पेशेंट को Menses के आने का इंतजार करना पड़ता है तो वो इस बात से गुस्सा हो जाती है। तो ये rubric है ANGER Menses Before. Before Menses का मतलब है कि Menses को आना चाहिए लेकिन अब तक आए नहीं है। पेशेंट की परवरिश बचपन से ही एक स्ट्रिक्ट और कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में हुई है। तो ये rubric है Ailments from Domination for a Long Time. Patient को पूरी आज़ादी चाहिए, मतलब absolutely no restrictions at all. तो ये rubric है LIBERTINISM। Hirsutism के कारण पेशेंट का मजाक उड़ाया जा रहा है। तो ये rubric है Delusions being Laughed At and Mocked At. परिवार के तानों से पेशेंट थक गई है और इसलिए अब वो घर में हो रहे इवेंट्स की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती। अब कोई उसे कुछ भी कहे या किसी काम के लिए बुलाए, उसे कोई परवाह ही नहीं है। बीमार होने पर भी पेशेंट काम करना बंद कर देती है और लेट जाती है। तो ये rubric है Indifference, Apathy, Lies With Eyes Closed. Example 2, 40 साल का मेल पेशेंट एफ्थस स्टोमेटाइटिस के इलाज के लिए आया और बोला कि इन मुंह के छालों के कारण खाने पीने में दिक्कत हो रही है। ये तकलीफ तो काफ़ी समय से है और मुझे पता है कि वक्त पर इलाज ना करने पर ये छालों के कारण मुंह का कैंसर भी हो सकता है, लेकिन इसका इलाज करवाने का ना तो मुझे कभी ख्याल आया और ना ही मुझे लगा कि डॉक्टर को बताना चाहिए। मैं बस अपनी स्टेशनरी की दुकान संभालने में लगा रहता हूँ। अब कमाऊंगा नहीं तो मेरे परिवार को दो वक्त की रोटी कहाँ से मिलेगी? लेकिन अभी मुझसे ये कामकाज और भागा दौड़ी सहन नहीं होती। कल सब सामान दुकान में ठीक से अरेंज कर दिया और आराम से बैठा था कि तभी मेरे 5 साल के लड़के का फुटबॉल टेबल से टकराया और सारी किताबें गिर गई। अब फिर से मुझे सब काम दोबारा करना पड़ा। ऐसा दिमाग फिरता है ना कि क्या बताऊं। एक तो पहले ही से इतना काम रहता है, ऊपर से ये सब। अब मेरे पड़ोसी ने नया एलसीडी वाला टीवी लिया तो उसे देखकर मेरे मन में भी ये इच्छा होती है कि मैं अपने घर में एक नहीं बल्कि दो ऐसे एलसीडी टीवी लगवाऊं, एक मेरे बेडरूम में और दूसरा हॉल में। पर उसके लिए इतने पैसे भी तो होने चाहिए ना। अभी तो ऐसा हो गया है कि लगता है कि जैसे शरीर के अंदर कुछ है ही नहीं, मानो सब खाली है। खाना खाओ तब भी पेट खाली लगता है और भूखे रहो तब भी।
फिर पेशेंट की बीवी बोलने लगी कि पेशेंट को गुटखा खाने की बहुत बुरी आदत है और इसीलिए उन्हें ये मुँह के छालों की तकलीफ हो रही है। टीवी पर गुटखे की एड आते ही पेशेंट तुरंत चैनल बदल देते हैं, ये कहकर कि बच्चों को ऐसी एड्स नहीं देखना चाहिए। ये गुटखा और पान मसाला जैसी चीज़ें बच्चों के लिए बिल्कुल हानिकारक हैं। लेकिन फिर पेशेंट खुद दुकान से गुटखा खरीदते हैं और खाते हैं तो उसका क्या? इस पर पेशेंट बोला, हाँ तो क्या हुआ, गुटखा बच्चों के लिए बुरा है, लेकिन मैं तो खा सकता हूँ ना। फिर पेशेंट बोला कि मैं एक्चुअली होम्योपैथिक इलाज करवाना भी नहीं चाहता था, क्योंकि आप लोग अतीत में हुई दुख देने वाली बातों के बारे में पूछते हो। मुझे मालूम है कि आप लोगों को दवा चुनने के लिए इस जानकारी की ज़रूरत होती है, लेकिन अगर मैं अपसेट करने वाली बातों के बारे में एक बार भी सोच लूँ तो फिर वही बातें मेरे दिमाग में चलती रहती हैं और इसी कारण मुझे बहुत गुस्सा आता है। इसलिए अगर हो सके तो जो कुछ मैंने बताया है उसी के बेसिस पर मुझे दवा दे दो। तो इस केस में पेशेंट को ये पता है कि मुँह के छाले आगे चल के ओरल कैंसर का कारण बन सकते हैं, लेकिन फिर भी वो अपनी इस तकलीफ की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता है और ना ही कभी उसके लिए उसने कोई इलाज करवाया, बल्कि वो सिर्फ अपने बिजनेस पर फोकस करता है। अब यहाँ पेशेंट आपके सामने बैठकर ये जानकारी दे रहा है, लेकिन मेटाफोरिकली वो अपनी बीमारी को लेकर आँखें बंद रखकर रिलैक्स्ड है, मतलब लेटा हुआ है। इसलिए ये रूब्रिक है indifference apathy lies with eyes closed. Patient को यह लगता है कि अगर उसने काम नहीं किया तो उसका परिवार भूखों मर जाएगा। तो ये रूब्रिक है डिल्यूजन Starve Family will. जब पेशेंट को एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है या फिर एक ही काम दोबारा करना पड़ता है तो वो चिड़चिड़ा हो जाता है। तो ये रूब्रिक है IRRITABILITY from Exertion. एग्जर्ट या Exertion का मतलब है किसी काम को करने में दिक्कत आना, क्योंकि वो काम आपको पूरी तरह से थका देता है, यानी एग्जॉस्ट कर देता है, या फिर एनर्जी की कमी के कारण आपको वो काम करना भारी पड़ रहा है। पेशेंट को अपने पड़ोसी की तरह एलसीडी टीवी चाहिए, लेकिन एक नहीं दो। तो ये रूब्रिक है ENVY and Avidity. Avidity का मतलब है किसी चीज़ को पेशेंट बहुत पसंद करता है और इसलिए उसे उस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में पाने की तीव्र इच्छा महसूस होती है। पेशेंट को अपने पूरे शरीर और पेट में भी खालीपन का एहसास होता है। तो ये रूब्रिक है डिल्यूजन of Emptiness.
पेशेंट के अनुसार गुटखा खाना बुरा है और इसलिए वो बच्चों को ऐसी चीज़ों की एड्स देखने से रोकता है, लेकिन वो खुद वही गुटखा बेझिझक होकर खाता है। तो ये रूब्रिक है HYPOCRISY. पेशेंट होम्योपैथिक इलाज नहीं करवाना चाहता है, तो ये रूब्रिक है HOMOEOPATHY Aversion To. जब पेशेंट को पुरानी कड़वी बातें बार-बार याद आती हैं तो वो गुस्सा हो जाता है और इसलिए वो होम्योपैथिक दवा नहीं लेना चाहता। तो ये रूब्रिक है ANGER About Former Vexations. Vex या वेक्सेशन का मतलब है एक ही अप्रिय बात या हरकत को बार-बार दोहराकर पेशेंट का सुख चैन बिगाड़ना। फॉर्मर का मतलब है पास्ट, यानी अतीत में एक स्पेसिफिक समय पर हुई घटना। सीपिया दवाई HYPOCRISY और AFFECTATION इन दोनों रूब्रिक्स में मौजूद है, तो इनके डिफरेंसेस को समझते हैं। दोनों रूब्रिक्स में पेशेंट खुद की असली फीलिंग्स को छुपाता है, लेकिन HYPOCRISY में पेशेंट खुद को एक अच्छा और भला इंसान साबित करना चाहता है। इसलिए वो ऐसी बातें करता है जिसे समाज में अच्छा और सभ्य माना जाता है, जबकि असल में पेशेंट इन बातों को बिल्कुल भी नहीं मानता और उन्हें फॉलो भी नहीं करता। अपने इस बाहरी दिखावे वाले बर्ताव से पेशेंट ये साबित करना चाहता है कि उसे लोगों की कितनी चिंता है और वो उनकी भलाई के बारे में सोचता है। यहाँ पेशेंट खुद वही गलत या बुरी हरकतें करता है जिसे ना करने की एडवाइस उसने लोगों को दिया था। इसी तरह पेशेंट आपके सामने कुछ कहता है और आपके पीठ पीछे कुछ और। AFFECTATION में पेशेंट दिखावे वाले बर्ताव के जरिए अपनी असली नेगेटिव फीलिंग्स जैसे कि डर, एंजाइटी, नर्वसनेस या गरीबी को छिपाता है। मतलब यहाँ पेशेंट अपनी किसी भी कमजोरी, कमी या नाकामी को दुनिया के सामने जाहिर नहीं होने देना चाहता है और इसलिए खुद को निडर, बहादुर या ताकतवर दिखाता है। एग्जाम्पल, पेशेंट बोला, पता है डॉक्टर, मैं तो चोरों से बिल्कुल भी नहीं डरता, उल्टा चोर मुझे देखकर थर-थर कांपते हैं। इस पर पेशेंट की वाइफ बोली, क्यों फेंक रहे हो, जब कल रात घर में चोर घुस आया था तब तो तुम खुद डर के मारे खाट के नीचे छिप गए थे। अब यहाँ पेशेंट अपनी बातों और बर्ताव से खुद के डर को छुपा रहा है, जबकि उसकी बीवी ने उसकी पोल खोल दी। HYPOCRISY rubric का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मैंने अपने PHOSPHORUS वाले वीडियो में दिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप उसे रेफर कर सकते हैं।
So to summarise, Sepia patient को अपने घर और परिवार की बहुत चिंता होती है। वो हर चीज़ का ध्यान रखती है और अपना काम मेहनत से पूरा करती है। लेकिन जब यही घर वाले जिनकी वो जी जान से सेवा करती थी उसका अपमान करते हैं, मजाक उड़ाते हैं और तिरस्कार करते हैं, तब पेशेंट बीमार हो जाती है। उसे यही लगने लगता है कि उसे कोई प्यार नहीं करता है और किसी को भी उसके जज्बातों की बिल्कुल भी कदर नहीं है। इसलिए वो खुद पर ध्यान देना शुरू कर देती है, भले ही फिर परिवार वाले जाए भाड़ में। अब सीपिया पेशेंट खुद पर बहुत ज़्यादा पैसा खर्चना शुरू कर देती है और अपने घर वालों को पैसे देने में आनाकानी करती रहती है। लेकिन ऐसा करने के बाद भी जब पेशेंट को लगता है कि उसकी यह दुखदाई स्थिति कभी नहीं सुधरेगी, तो ऐसे में अपनी जान देना ही उसे एक आखिरी रास्ता नजर आता है। Cares, worries full of about domestic affairs. Ailments from scorn. Forsaken feeling feels is not being beloved by his parents, wife, friends. Indifference to his family. Extravagance for themselves and miserly as regards others. Suicidal disposition from despair about his miserable existence. तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये रूब्रिक और इसमें मौजूद SEPIA OFFICINALIS दवाई समझ आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक और शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो या HOMOEOPATHY से जुड़े आपके कोई भी सवाल हो या आप फीडबैक देना चाहें तो मुझे कमेंट्स में बताएं। मैं आपके सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you for watching.